वैलिडिटी एविडेंसेस में तीसरा एविडेंस जो हमने कहा जिसके बगैर टूल की वैलिडिटी को आप क्लेम नहीं कर सकते, वो है Criterion-Related Validity. सो इससे पहले हमने कंटेंट वैलिडिटी और कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी पे बात की। अब ये तीसरी चीज़ जिससे हम वैलिडिटी को इंश्योर करते हैं वो है क्राइटेरियन वैलिडिटी या Criterion-Related Validity. इसका कॉन्सेप्ट ये है कि आपका टूल क्या इस काबिल है कि वो जो चीज़ आप मेज़र करने जा रहे हैं, अगर दो लोगों में उसकी मिकदार फ़र्क है तो ये उन दो लोगों के दरमियान डिफ्रेंशिएट कर सके। मिसाल के तौर पे अगर इंटेलिजेंस को ही ले लेते हैं तो अगर आपको ये किसी ज़रिए से ये इन्फॉर्मेशन है, किसी और डाटे से ये इन्फॉर्मेशन है कि पर्सन ए और पर्सन बी इनके इंटेलिजेंस में डिफरेंस है और आपका टूल भी इस डिफरेंस को दिखा सकता है, यानी उन दोनों में डिफ्रेंशिएट कर सकता है इंडिविजुअल्स में, उस क्राइटेरियन पे बेस करके, उस मयार पे बेस करके जो मयार आपने इंटेलिजेंस के लिए मुकर्रर किया, यानी वो जो आपने सब कंस्ट्रक्ट बनाए थे वो मयार था, तो उन तमाम मयारात पे अगर आपका टूल दो इंडिविजुअल जो कि असल में अपनी ज़हानत में एक दूसरे से फ़र्क हैं, उन दोनों के फ़र्क को वाज़ेह कर सकता है, तो हम कहते हैं कि ये क्राइटेरियन वैलिड टूल है। ठीक है। सो आप इसको यूँ देखिए ना जी कि मैं इस एक टूल ऐसा बनाना चाहता हूँ या ये टूल के अंदर एक करेक्टरिस्टिक ऐसा देखना चाहता हूँ कि ये टूल उन दो इंडिविजुअल्स, दो मैं सिर्फ मिसाल के तौर पे कह रहा हूँ, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, किसी दो इंडिविजुअल्स के दरमियान अगर मेरे पास इंफॉर्मेशन हो कि ये अपनी ज़हानत के मामले में एक दूसरे से फ़र्क हैं, तो मेरा टूल उस फ़र्क को मेज़र करते वक्त मुझे बता सके, तो मैं कहूँगा कि मेरा टूल क्राइटेरियन वैलिड हुआ। ये देखने के लिए हम दो तरह के एविडेंस कलेक्ट करते हैं। एक को आप कहते हैं कंस्ट्रक्ट एविडेंस ऑफ वैलिडिटी और प्रिडिक्टिव एविडेंस ऑफ वैलिडिटी। अच्छा, कंकरेंट जो है ये क्या होता है कि इसमें भी मैं अपना टूल लेता हूँ और उसके साथ एक और टूल ले लेता हूँ जो कि उसी चीज़ को मेज़र कर रहा होता है जिसको मैं मेज़र करना चाह रहा हूँ। इसमें और कंस्ट्रक्ट वाली गुफ्तगू में वहाँ पे भी आपको याद हो तो हमने कहा था दो कन्वर्जेंट में दो टूल लिए थे, एक अपना और एक किसी और का। कंकरेंट में और उसमें फ़र्क इतना है कि कंकरेंट में मैं जो टूल दूसरा कोई लूँगा उस पे और अपने टूल पे measure same point of time पे लूँगा। मतलब मैंने आपसे डाटा लेना है तो मैं आपको दोनों टूल इकट्ठे दे दूंगा, कहूँगा पहले ये फिल करो फिर ये वाला फिल करो। कन्वर्जेंट में पॉइंट ऑफ टाइम का एक होना ज़रूरी नहीं था, मैंने दो टूल लिए, एक अपना बना हुआ, एक उसी चीज़ को मेजर करने वाला कोई इस्टेब्लिश स्टैंडर्डाइज टूल ले लिया। दोनों टूल एक सेम पॉइंट ऑफ टाइम पे मैंने आपको दे दिए कि आप इनको फिल कर दीजिए, और फिर पहले टूल पे आपका जो एवरेज स्कोर आया और जो दूसरे पे एवरेज स्कोर आया उनके दरमियान कोरिलेशन निकाला, और अगर वो कोरिलेशन हाई है तो मैं कहूँगा कि मेरा टूल कंकरेंट वैलिड है, उसके अंदर कंकरेंट वैलिडिटी मौजूद है। सो, इस तरीके से साबित क्या हुआ कि आपके गिवन क्राइटेरियन के लिए ये ज़रूरी था कि आपका टूल मुख्तलिफ लोग जो कि उस चीज़ की डिफरेंट डिग्री रखते हैं, डिफरेंट मिकदार रखते हैं, उनके दरमियान डिफ्रेंशिएट कर सके। तो मैंने एक ग्रुप वो ले लिया जिसको मैंने अपना टूल दिया, दूसरा ग्रुप वो ले लिया जिसको मैंने किसी और टूल से मेजर किया जो कि उसी काम के लिए बना हुआ था, और उन दोनों के दरमियान कोरिलेशन से साबित किया कि ये कंकरेंट वैलिड हो गया। दूसरे दूसरा एविडेंस जो है वो प्रेडिक्टिव है। प्रेडिक्टिव वैलिडिटी की मिसाल मैं आपको यूं दे लूँ कि फ़र्ज़ कर लीजिए जैसे आप एंट्री टेस्ट देते हैं, एंट्री टेस्ट के लिए जो टूल इस्तेमाल होते हैं बुनियादी तौर पे उनमें फ़र्ज़ कर लें आपने बी एड फोर ईयर में दाखिला लेना है या एम फिल एजुकेशन में दाखिला लेना है, तो अभी आपने एम फिल में जो चीज़ें पढ़ी जानी है वो तो अभी आपने नहीं पढ़ी, लेकिन मुझे ये पता है कि एम फिल क्योंकि रिसर्च डिग्री है तो इसमें उस शख्स के सक्सेसफुल होने के इम्कानात ज़्यादा हैं जिसके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग होगी, जिसके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्किल होगी, जिसके अंदर क्रिएटिविटी होगी, क्योंकि ये रिसर्च ओरिएंटेड है तो ये वाली स्किल्स होनी चाहिए। अब ये जो स्किल्स मैंने आपके सामने नाम लिया, ये स्किल्स कोई सब्जेक्ट स्पेसिफिक नहीं है, कोई कंटेंट स्पेसिफिक नहीं होती। मसलन क्रिएटिव होना तो ज़रूरी नहीं कि कोई सब्जेक्ट होगा, क्रिएटिव आदमी हर काम में क्रिएटिव होता है। तो मैं बजाय इसके कि जो सब्जेक्ट एमफिल में पढ़ने हैं उनका टेस्ट लेता, क्योंकि वो तो अभी आपने पढ़े ही नहीं, तो मैं उन स्किल्स को आइडेंटिफाई करता हूँ कि अगर किसी शख्स में क्रिएटिविटी होगी, क्रिटिकल थिंकिंग होगी, उसके अंदर जो है ऑब्जर्वेशन की अच्छी स्किल होगी, तो उसका ज़्यादा इम्कान है कि वो एमफिल में अच्छा परफॉर्म करेगा, क्योंकि जो काम मैंने करवाने हैं उनमें ये स्किल चाहिए। तो मैं एक इन स्किल्स पे मुश्तमिल एक टेस्ट बनाता हूँ और वो टेस्ट अगर आप उसमें सक्सेसफुल होते हैं तो मैं इससे ये फ़ैसला करता हूँ कि आप में वो बुनियादी स्किल्स मौजूद हैं जो इस काम को करने के लिए चाहिए, तो आपका इम्कान ज़्यादा है इस कोर्स में कामयाब होने का जिसमें आप दाखिला लेने जा रहे हैं।
बुनियादी तौर पे इस टूल ने क्या करना है, अगर इस टूल ने जिसमें प्रेडिक्टिव वैलिडिटी होगी, इस टूल का मकसद क्या है कि वो काम जो अभी आपने किया नहीं है, इस उसके लिए ये फ़ैसला कर पाना कि आप अगर इस काम में दाखिला दे दिया जाए या इस काम में आप शामिल हो जाएं तो आपके सक्सेस के कितने इम्कानात हैं। ये अंदाज़ा लगाने के लिए अगर किसी टूल में ये सलाहियत है कि उस पर आया हुआ स्कोर जो है वो मुझे ये बता सके कि आप जो काम करने जा रहे हैं वो कितनी सक्सेसफुली कर सकेंगे, तो मैं कहूँगा कि इस टूल में प्रेडिक्टिव वैलिडिटी मौजूद है। ये प्रेडिक्ट कर सकता है कि इस इवेंट में आपके सक्सेस के चांसेस कितने हैं। एक्चुअली तो पता उसका आपने एमफिल था लेट्स से, तो दाखिला देते वक्त मैंने प्रेडिक्ट कर लिया अपने टेस्ट के ज़रिए से, एक्चुअली वो प्रेडिक्शन ठीक थी या नहीं थी ये बात तो मुझे पता चलेगी जिस वक्त आप उस प्रोग्राम से ग्रेजुएट हो जाएंगे। जो लोग मेरे प्रेडिक्ट टेस्ट पे ज़्यादा स्कोर ले लिया और उनका कामयाबी का इम्कान भी ज़्यादा था, तो मैं कहूँगा कि मेरा टूल जो है उसकी एबिलिटी टू प्रेडिक्ट जो है वो अच्छी है और उसमें प्रेडिक्टिव वैलिडिटी है। ये दो बातें अगर हो जाएं कि मेरा टूल कंकरेंट वैलिड हो जाए और प्रेडिक्टिव वैलिड हो जाए, तो मैं कहूँगा कि ये criterion related evidence of validity है जो इस मेरे टूल में मौजूद है। सो हमने तीन बातों का जिक्र किया, कंटेंट वैलिडिटी, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी और क्राइटेरियन वैलिडिटी। ये तीन मिनिमम बातें हैं जो किसी टूल में होंगी तो वो वैलिड कहलाएगा। और इसके अलावा बाकी जो लिस्ट मैंने आपको दी थी आपकी सेल्फ स्टडी के लिए, आप उसको अगर इंटरेस्ट है तो किसी भी जगह पे सर्च करिए, कोई किताब ले लीजिए, आपको उसकी डिस्क्रिप्शंस मिल जाएंगी।